श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि श्रावण का महीना चल रहा है और इस श्रावण के महीने में आप एक ऐसा उपाय कर सकते हैं जिस उपाय को करने से आपके घर में अगर किसी भी प्रकार की समस्या चल रही है, वो बीमारी से जुड़ी हुई भी हो सकती है या वो आपके घर में लड़ाई झगड़ा भी हो सकता है या धन से जुड़ी हुई समस्या भी हो सकती है, आपके घर में किसी के पास नौकरी ना हो वह समस्या भी हो सकती है। तो आपको करना क्या है, उपाय को बहुत ही ध्यान से सुनिए और इस उपाय को आप श्रावण महीने के किसी भी सोमवार को कर सकते हैं, इससे आपको विशेष फल देखने को मिलेगा। तो करना क्या है, आपको ध्यान से सुनिए दोस्तों। आपको अपने घर से गंगा जल लेना है। अगर आपके घर में गंगा जल है तो ही आप इस उपाय को कर सकते हैं। तो अपने घर से आपको गंगा जल लेना है। गंगा जल कितना लेना है, आपके घर में अगर ज़्यादा मात्रा में गंगा जल है तो आप एक लोटा गंगा जल भी ले सकते हैं या एक गिलास गंगा जल भी ले सकते हैं। जितना आपके घर में गंगा जल रखा हुआ है उसके हिसाब से आप रख लीजिए ताकि आपके पास में बाद में भी बच जाए, ठीक है। तो आपको एक पात्र में गंगा जल भर लेना है। गंगा जल भरने के बाद आपको किसी भी शिव मंदिर में जाना है प्रातःकाल सुबह सुबह श्रावण महीने के किसी भी सोमवार को। शिव जी के मंदिर में जाने के बाद सबसे पहले जैसे ही शिव जी के मंदिर के अंदर प्रवेश करते हैं तो आपको जो शिवलिंग के सामने जो नंदी बाबा बैठे हुए होते हैं उन नंदी बाबा के ऊपर थोड़ा सा गंगा जल समर्पित करना है, ठीक है। पांच जगहों पर आप किस, आपको इस गंगा जल को समर्पित करना है, इसलिए थोड़ा थोड़ा आपको समर्पित करते जाना है। थोड़ा सा गंगा जल आपको नंदी बाबा के ऊपर समर्पित करना है, ठीक है। उसके बाद आपको आना है शिवलिंग के पास में। शिवलिंग के जलाधारी के ऊपर एक अशोक सुंदरी का स्थान होता है जो कि बीचम बीच होता है। तो शिवलिंग के ऊपर जो जलाधारी का स्थान होता है उस जलाधारी के स्थान पर थोड़ा सा गंगा जल समर्पित करना है। फिर जलाधारी के ऊपर ही एक गणेश जी का स्थान होता है और एक कार्तिकेय जी का स्थान होता है। तो आपको गणेश जी के स्थान पर भी थोड़ा सा जल समर्पित करना है इस गंगा जल को, और थोड़ा सा गंगा जल आपको कार्तिकेय वाले स्थान पर भी समर्पित करना है। जो जलाधारी होती है उसके सीधे भाग में गणेश जी का स्थान होता है और जो उल्टा भाग होता है वो कार्तिकेय जी का स्थान होता है। तो आपको इन दोनों स्थान पर भी थोड़ा थोड़ा गंगा जल समर्पित कर देना है, पहले गणेश जी वाले स्थान पर, फिर कार्तिकेय जी वाले स्थान पर। फिर उसके बाद आपने देखा होगा कि शिवलिंग के ऊपर एक मटका लगा हुआ होता है या एक पात्र लगा हुआ होता है जिसमें से बूंद बूंद करके शिवलिंग के ऊपर जल गिरता रहता है। तो वो शिव जी की पांच बेटियां होती हैं, जया, विषहरा, श्यामलीवारी, दौतली, देव। इन पांचों बेटियों का जो है जल बूंद बूंद करके शिवलिंग के ऊपर टपकता रहता है। तो आपको इस कलश के अंदर, इस पात्र के अंदर थोड़ा सा गंगा जल समर्पित करना है। समर्पित करने के बाद अब आखिर में आपके पात्र के अंदर जितना भी गंगा जल बचा हुआ हो उसे पूरा आपको शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देना है। समर्पित करने के बाद भगवान शिव के सामने थोड़ा दो मिनट बैठना है, भगवान शिव के नाम का स्मरण करना है, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करना है और आप जिस कामना के लिए इस उपाय कर रहे हैं अपनी वह कामना भगवान शिव से बोल दीजिए। अब वह धन से जुड़ी हुई भी हो सकती है या किसी और प्रकार की समस्या भी हो सकती है, रोग की भी हो सकती है, बीमारी की भी हो सकती है। जिस कामना के लिए आप यह उपाय कर रहे हैं वह कामना भगवान शिव से बोल दीजिए। उसके बाद आपको भगवान शिव के पैर पड़कर अपने घर वापस आ जाना है। अगर आप लोग इस उपाय को अपनी किसी रोग या बीमारी के लिए कर रहे हैं या किसी व्यक्ति के रोग या बीमारी के लिए कर रहे हैं तो उस जगह पर, उस स्थान पर आपको क्या करना है कि जो गंगा जल आपने शिवलिंग के ऊपर समर्पित किया है उसी गंगा जल को जलाधारी से थोड़ा सा झेल कर अपने घर लाना है और उसका आचमन आपको तीन दिनों तक करना है।
जिस भी व्यक्ति के लिए आप यह उपाय करेंगे बीमारी या रोग वाला, तो उसको जो है तीन दिनों के अंदर आराम लगना शुरू हो जाएगा। अगर आप इस उपाय को रोग या बीमारी से हटकर किसी और कामना के लिए कर रहे हैं, किसी और समस्या के लिए कर रहे हैं, तो आपको उस जल को घर वापस नहीं लाना है। सिर्फ रोग या बीमारी के लिए कर रहे हैं तो ही आपको उस जल को जो है गंगा जल को जलाधारी से थोड़ा सा झेल कर लाना है और तीन दिनों तक उसका आचमन करना है। यहाँ पर यह उपाय पूरा हो जाता है। आपको कोई भी समस्या आती है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, jaybholebaba, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।